हेलो गाइस, तो गाइस आज हम बात करेंगे Labrador dog की कुछ ऐसी प्रॉब्लम जो काफ़ी ज़्यादा आपको इरिटेट कर सकती है अगर आपने इस चीज़ों का ध्यान नहीं दिया तो। सबसे पहले तो गाइस जो Labrador dog होता है उसके अंदर एक प्रॉब्लम रहती है ओबेसिटी की। अगर गाइस आप अपने डॉग को ओवरवेट कर रहे हो, यानी अगर आप एवरेज फूड अपने डॉग को नहीं दे रहे हो तो आपका डॉग ओबेसिक हो जाएगा, बॉडी बहुत ज़्यादा ही फैट गेन कर लेगी, बहुत काफ़ी ज़्यादा भद्दा लगेगा बाद में चल के। एक प्रॉब्लम आती है गाइस हेयर फॉल की। जो लैब्राडोर होता है, जैसे जिसके घर में अगर लैब्राडोर होगा उसने काफ़ी ज़्यादा नोटिस किया होगा कि सोफे के ऊपर, बेड के ऊपर आपने हेयर्स नजर आए होंगे, because बहुत ज़्यादा हेयर फॉल देखने को मिलता है और स्पेशली जब वेदर चेंज होता है तब लैब्राडोर के अंदर आपको हेयर फॉल देखने को मिलेगा। तो गाइज आपको प्रॉपर Deworming भी करवानी है और साथ में वैक्सीनेशन भी रखनी है। एक आती है गाइज प्रॉब्लम विद हेल्थ, यानी गाइज क्या होता है Labrador dog बहुत ज़्यादा सेंसिटिव टाइप की ब्रीड होती है। अगर थोड़ा सा भी वेदर चेंज हो रहा है, टेम्परेचर चेंज हो रहा है तो वो उसकी हेल्थ खराब होनी स्टार्ट हो जाती है। तो आपको डेली टू डेली चेकअप भी जरूर करवा लेना है अपने वेटनरी डॉक्टर से। एक आता है गाइज लार्ज एरिया नीडेड, यानी गाइज इसका मतलब क्या है, आपका जो लैब्राडोर होता है उसको आप एक लिमिटेड जगह पे नहीं रख सकते, उसको एक अच्छा एक यार्ड चाहिए, अच्छी एक जगह चाहिए जिसमें वो अच्छे से खेल सके, रह सके, अच्छे से वो वॉक्स कर सके, अच्छे से वो एक्सरसाइज कर सके। अगर गाइज आप ऐसा कर रहे हो तो आपका डॉग बहुत ज़्यादा हेल्दी रह, रहेगा। अगर आप नहीं कर रहे हो तो गाइज आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी हो सकती है। एक प्रॉब्लम आती है गाइज, आप अपने डॉग को, यानी जो लैब्राडोर होता है स्पेशली उसको डेली वॉक जरूर करवानी पड़ेगी। अब डेली वॉक क्यों करवानी पड़ेगी? Because guys अगर आप वॉक नहीं करवाओगे तो ओवरवेट हो जाएगा, ओवरवेट हो जाएगा तो आगे चल के काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी आपके डॉग को, फिर आप परेशान हो जाओगे। एक होता है गाइज डॉग एग्रेसिव। कईयों के क्वेश्चन आते हैं कि मेरा जो डॉग है बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है, यानी जो बेसिकली जो लैब्राडोर है वो एग्रेसिव है। तो गाइज आपने उसको अच्छे से ट्रेन नहीं किया, यानी एग्रेसिव का मतलब क्या होता है कि वो उसके अंदर गुस्सा आ जाना। अगर आप उसको ऐसे ट्रेन कर रहे हो कि यानी जो घर के जो मेंबर्स होते हैं उनके साथ तो फ्रेंडली रहना है और बाहर वालों को, यानी जो बाहर का है उसको उसके साथ एग्रेसिव हो जाना है। एक होता है डॉग फ्रेंडली। और कई बार ये भी देखा होगा गाइस, कई जो लैब्राडोर होते हैं बहुत ज़्यादा फ्रेंडली होते हैं। अगर मान लो कोई बाहर का भी बंदा आता है, फॉरेन एलिमेंट्स, अगर फॉरेन मैन आता है कोई, तो गाइस उसके ऊपर भी वो क्या है बहुत ज़्यादा फ्रेंडली नेचर अपना दिखाता है। ये बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं एक अच्छी चीज़ नहीं है, because guys हम डॉग एज ए गार्ड रखते हैं तो गाइज इसमें आपकी ही गलती होती है, आपने अच्छे से उसको ट्रेन नहीं किया। तो लैब्राडोर के साथ ये भी एक इशू रहता है। एक रहता है गाइज Deworming प्रॉब्लम। अब गाइज जो Deworming प्रॉब्लम कैसे, जैसे गाइज आप अगर Deworming कर रहे हो, मान लो अगर आप एक साल्ट की मेडिसिन दे रहे हो, अगर गाइज आप एक साल्ट की मेडिसिन लगातार देते रहोगे अपने लैब्राडोर को तो आपके डॉग की Deworming अच्छे से नहीं होगी, आपको वॉर्म्स वगैरह देखने को मिलेंगे, आपका जो Labrador dog है वो बीमार होना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आप साल्ट टू साल्ट चेंज कर रहे हो तो गाइज ये प्रॉब्लम आपके डॉग के अंदर नहीं आने वाली। एक आता है गाइज डॉग को आप अलोन नहीं रख सकते। बेसिकली सबसे ज्यादा ध्यान रखने वाली बात यह है, लैब्राडोर बहुत ज्यादा फ्रेंडली होता है। अगर आपके घर में बच्चे हैं, यानी छोटे छोटे बच्चे हैं, उनके साथ बहुत ज़्यादा उसको खेलने में मज़ा आता है, वो एंजॉय करता है। अगर आप उसको घर अकेला छोड़ गए तो वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में भी जा सकता है, उसकी प्रॉब्लम भी हो सकती है, इंटरनल प्रॉब्लम भी हो सकती है। एक आता है गाइस विंटर सीजन के दौरान। विंटर सीजन के दौरान क्या होता है गाइस, इनको सर्दी बहुत ज़्यादा लगती है भाई। अगर सर्दी लगेगी तो गाइस आपको स्वेटर वगैरह भी लेनी पड़ेगी, उसको गर्म एरिया में रखना पड़ेगा। तो ये ही इसका इंपॉर्टेंट एक सोल्यूशन है। गर्मियों के अंदर ये देखा गया है इसको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, बहुत ज़्यादा हाँफता है कि जैसे फर्श होगा, ठंडा फर्श होगा उसके ऊपर लेट जाएगा, अपने को गंदा कर लेगा, कहीं पानी वगैरह होगा तो उसमें लेट जाएगा। तो गाइस आपको ध्यान देना है गर्मियों के अंदर इसको आप कूलर में रखो। अगर आप एसी अवॉइड, अफोर्ड करते हो तो आप एसी में भी रख सकते हो। एक प्रॉब्लम गाइज जो Dehydration की रहती है हमारे Labrador dog के अंदर, because guys Dehydration का मतलब क्या होता है, पानी की कमी हो जाना। अब ये बहुत ज़्यादा हांफेगा because गर्मियों में तो इनको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, जिसकी वजह से जो पानी की कमी होती है। तो गाइज आपको ध्यान देना है daily to daily, time to time अपने Labrador dog को पानी की रिक्वायरमेंट ज़रूर करवा देनी है। तो गाइज होप सो आज की जो वीडियो हमने बनाई है आपको अच्छी लगी होगी। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Aim रखेंगे वन के लाइक्स का। Thank you.